बिहार में निकाय चुनोव के दूसरे फेज की काउंटिंग संपन हो चुकी है जनता ने अपना फैसला सुना दिया है पूर्णिया डगंडिकन की बात करें तो यहां से 46 वाडों को नया वाट पारसंद मिल चुका है पूर्णिया के वाड संक्या 35 से इस बार लखेंदर कुमार शा ने 60 वोटों से जीत दर्च किया है लखेंदर कुमार सा को कुल 922 मत मिले हैं दूसरे अस्तान पर रहे साहीद को 862 वोट मिले हैं लखेंद्र कुमार सा पहली बार वाट पारसद बने हैं वाट संख्या 35 से वाट पारसद पद के लिए 15 उमिदवार मैदान में थे लेकिन सीधा मुकाबला लखेंद्र कुमार सा और साहिद के बीच हुआ मिडिया से बाचित के करम में लखेंद रुक्मार साह ने कहा कि यहां जीत वार्ड संखिया 35 की जनता की जीत है जिस तरह जनता ने उन्हें अपना प्यार और आशिरवाद दिया है वह उनका कर्ज कभी नहीं चुका पाएंगे उन्होंने कहा कि जनता के विश्वास पर खरा उतरने का काम करेंगे और वार्ड को स्मार्ट वार्ड मनाएंगे वार्ड का विकास करना ही उनकी प्रात्मिक ताएं होंगी जनता चुनने का काम किया हम लोग जनता के सातरा के काम करते रहेंगे हम परतिनी दिन नहीं जनता का सेवक बनके काम करते रहें जो भी सरकारी योजना है उसे धरातल पे लाके जन जन को सिखा के काम करने का काम करेंगे लोगों के लिए जनता अभी हम लोग के लिए जहां भी एक जन समर्थन बना के बीजय बनाया जनता का हर सुख दुख में साथ रहेंगे लखेंदर कुमार्शा 25 अब हर खबर पर होगी हमारी नज़र पल पल पदलती देश और दुनिया की हर खबर पाईए सीधा अपने मोबाईल पर ऐसे ही खबरों के लिए करेश सेच 24 लाइब को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिये गए बेल आइकन को भी दबाएं थैंक्यू